नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिवानी जैन और आप सभी का स्वागत है the study kafe concept से कट ऑफ में पावर्ड बाय Pariksha App. फटाफट से सभी लोग ऑनलाइन आ जाइए। गुड इवनिंग एवरीबॉडी। फटाफट से सभी लोग ऑनलाइन जुड़ जाइए क्योंकि आज हम क्वेश्चन करने वाले हैं भूगोल से संबंधित, जो कि प्राकृतिक दृष्टि से भी है और भौगोलिक दृष्टि से भी संबंधित क्वेश्चंस हैं, वो आज हम करने वाले हैं। और भूगोल कंसर्न है उस पर मेन तरीके से अपन बात करने वाले हैं और किस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं, क्या पैटर्न होता है क्वेश्चन का, प्रीवियस ईयर के पैटर्न्स क्या क्या थे, उन सारी स्ट्रेटेजीज को ध्यान में रख के हमने ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए बनाए हैं। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप इस वीडियो को देखें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ में। बीकानेर जिले का क्षेत्रफल कितना होगा यदि यह राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्रफल का सात पॉइंट छियानवे प्रतिशत अंश रखता है? ए बीस हजार सात सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर, बी बाईस हजार सात सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर, सी चौबीस हजार चार सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर, डी सत्ताईस हजार दो सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर। फटाफट से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आपको ये पता होना चाहिए राजस्थान का कुल क्षेत्रफल कितना है, तभी आप परसेंटेज निकाल पाएंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिससे ये दो क्वेश्चन क्रैक कर रहा है, दो क्वेश्चन एक साथ पूछ रहा है। जल्दी से बताओ भाई क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। Option number four is right answer. सत्ताईस हजार दो सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर बिल्कुल सही जवाब है। बीकानेर का क्षेत्रफल सत्ताईस हजार दो सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर है जो कि सात पॉइंट छियानवे प्रतिशत है। अब किसका सात पॉइंट छियानवे प्रतिशत? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस का सात पॉइंट छियानवे प्रतिशत की बात कर रहे हैं, क्योंकि राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। राजस्थान के जिस जिले से अधिकतम जिलों की सीमाएं स्पर्श करती है वह है A Pali, B Ajmer, C Bhilwara, D Nagaur. अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। फटाफट से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखो और बताओ क्या आंसर होगा। सभी लोग, सभी लोग ट्राई करें कि वो लोग आंसर करें कमेंट सेक्शन में।
Option number A Pali is right answer. Option number A Pali बिल्कुल सही जवाब है। तो पाली जिले के साथ कितने जिलों की सीमा अधिकतम लगती है? तो आठ जिलों की, कितने? आठ जिलों की सीमा लगती है। पहला अजमेर, फिर बाड़मेर, जालौर, जोधपुर, नागौर, सिरोही, उदयपुर एवं राजसमंद। तो ये आठ जिले हैं। ये आठों जिलों के नाम भी आपको पता होने चाहिए, ध्यान में रखे हुए होने चाहिए। कभी कभी पूछ लेंगे आपसे ऑप्शन में इनमें से किस जिले की सीमा नहीं लगती है, तो उस समय ये क्वेश्चन काम में आएगा आपके, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान का वह जिला जिसका भौगोलिक एवं सामाजिक वातावरण, पर्यावरण तथा राजनैतिक सीमा उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश से मिलती है, वह है A Karauli, B Dholpur, C Bharatpur, D Sawai Madhopur. जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखते जाओ, क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर टू धौलपुर बिल्कुल सही जवाब है। धौलपुर बिल्कुल सही जवाब है। राज्य के चार जिले ऐसे हैं जो अंतर्राज्यीय सीमाओं पर लगते हैं। पहला हनुमानगढ़, भरतपुर, धौलपुर एवं बांसवाड़ा। जैसे अगर हम धौलपुर की बात करें तो धौलपुर उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश से लगता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला है। A Bharatpur, B Dholpur, C Alwar, D Dausa. मैं मानती हूँ ये क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग अच्छे से दे पाएंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। फटाफट से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखो और बताओ क्या आंसर होगा। बिल्कुल बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर टू धौलपुर बिल्कुल सही जवाब है। अगर हम विस्तार की बात करें तो पूरब में सिलाना गांव, राजखेड़ा, धौलपुर तक पूर्वी सीमा लगती है। हमारी पूर्वी सीमा है राजस्थान की, तो सबसे पूर्वी, सबसे पूर्वी जिला है हमारा धौलपुर, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान के नवगठित तैंतीसवें जिले प्रतापगढ़ का गठन किन किन जिलों के क्षेत्रों को मिलाकर किया गया है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Option number A Dungarpur, Chittorgarh, Udaipur, Banswara. B option है बांसवाड़ा, उदयपुर, चित्तौड़गढ़। सी ऑप्शन है चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा। डी ऑप्शन है उदयपुर, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर। जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखो। बिल्कुल सही, बांसवाड़ा, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। देखिए प्रतापगढ़ जिला उदयपुर के धरियावाद, चित्तौड़गढ़ के छोटी सादड़ी और नौद एवं प्रतापगढ़ तथा बांसवाड़ा से पीपल खुट को मिलाकर बनाया गया था। तो पीपल खुट आपको याद रखना है, पीपल खुट से काफी ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। तो बांसवाड़ा से क्या लिया था? पीपल खुट लिया था, ठीक है। और आपको ये भी ध्यान रखना है चित्तौड़गढ़ से छोटी सादड़ी और अरनौद लिया था, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
राजस्थान के किस भौतिक क्षेत्र में मुकुंदरा की पहाड़ियां स्थित है? ए शेखावटी प्रदेश, बी हाड़ौती पठार, सी दक्षिणी अरावली, डी माही बेसिन। फटाफट से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। जल्दी से अपना आंसर लिखो भाई, क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, फटाफट से बताओ भाई क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, सेकंड ऑप्शन हाड़ौती पठार बिल्कुल सही जवाब है। हाड़ौती पठार बिल्कुल सही जवाब है। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर टू हाड़ौती पठार बिल्कुल सही जवाब है। कोटा के झालावाड़ स्थित मुकुंदरा की पहाड़ियों को बाघ संरक्षण क्षेत्र घोषित कर राज्य का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान व टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया है। ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए कि मुकुंदरा की पहाड़ियां कहाँ स्थित है, तो आपका आंसर होगा हाड़ौती का पठार। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सिरोही क्षेत्र की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? ए भाकर, बी भारोट, सी गिरवा, डी सांगलिया। फटाफट से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर वन भाकर बिल्कुल सही जवाब है। भाकर बिल्कुल सही जवाब है। भाकर कहा जाने का एक बहुत बड़ा रीजन है वो ये कि भाकर की जो पहाड़ियां हैं वो बहुत ज़्यादा स्टीप है, मतलब बहुत ही ज़्यादा ऊबड़ खाबड़ और तीव्र ढाल वाली है, मतलब खड़ी पहाड़ियां हैं, इसलिए इसको भाकर के नाम से भी कहा जाना जाता है, कहा जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? ए कांठल, बी भाकर, सी गिरवा, डी मेवल। अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, फटाफट से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर फोर मेवल बिल्कुल सही जवाब है। जो डूंगरपुर और बांसवाड़ा का मध्य भाग है उसे मेवल कहा जाता है। वहीं डूंगरपुर और बांसवाड़ा के प्राचीन नाम को बांगड़ के नाम से भी जाना जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान के किस प्रदेश में बीहड़ मिलते हैं? Option number A Banas basin, option number two Mahi basin, option number three Luni basin, option number four Chambal basin. बिल्कुल सही, option number four Chambal basin बिल्कुल सही जवाब है। तो चंबल नदी के कारण क्या हो जाता है, बहुत ज्यादा प्रवाह क्षेत्र में कटाव पाए जाते हैं। कटाव लगभग पाँच से तीस मीटर के हैं, लगभग पाँच से तीस मीटर गहरे कटाव पाए जाते हैं, जिसके कारण इसको क्या है, पूरी खुरदुरी भूमि हो जाती है। पाँच से तीस मीटर के गहरे गड्ढे को खादर भी कहा जाता है स्थानीय भाषा में। इसी कारण जो चंबल बेसिन है इसी में बीहड़ पाए जाते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक कारण राजस्थान में मरुस्थलीकरण का नहीं है? ए अतिचारण, बी वनोन्मूलन, सी शहरीकरण, डी अनुसूचित मृदा व जल प्रबंधन। जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखो और बताओ क्या आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी शहरीकरण बिल्कुल सही जवाब है। तो शहरीकरण मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है, वहीं अतिचारण मतलब ज्यादा से ज्यादा चराना, वनोन्मूलन मतलब वनों को कटाई करना और अनुचित मृदा व जल प्रबंधन करना मरुस्थलीकरण का कारण है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अंत प्रवाह क्षेत्र राजस्थान के किस भाग में है? वह है ए उत्तर पश्चिमी, बी उत्तर पूर्वी, सी दक्षिण पश्चिमी, डी दक्षिण पूर्वी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर टू उत्तर पूर्वी बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, राजस्थान का उत्तर पूर्वी भाग अंतर प्रवाह क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। और क्यों जाना जाता है? क्योंकि ज्यादातर ये भूमि क्या है भाई, ये भूमि उबड़ खाबड़ है, बालू के टीलों द्वारा परिलक्षित होती है और शेखावटी भूभाग की भूमि है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है भाई, अंतर प्रवाह क्षेत्र कहा जाता है। इसमें क्या है, बरखान है, बालू का स्तूप है, ये सारी चीजें पाई जाती है। कम वर्षा होती है, बलुई मिट्टी है, स्तूपों की दीवारें पाई जाती है, इस कारण इसे क्या कहा जाता है, आंतरिक जल प्रवाह का क्षेत्र या अंतर जल प्रवाह क्षेत्र कहा जाता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। राजस्थान के जिस जिले में 21 जून को सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है वह है A Churu, B Banswara, C Nagaur, D Jaisalmer. फटाफट से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखते रहें, क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर टू बांसवाड़ा बिल्कुल सही जवाब है। सर्वाधिक वर्षा वाला दूसरा जिला बांसवाड़ा है और इसके साथ साथ इसमें सीधी किरणें, सूर्य की सीधी किरणें गिरती है जून माह में, 21 जून को, जिसमें बोलते हैं सबसे ज्यादा गर्मी वाला दिन होता है, उस दिन बांसवाड़ा में सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। राजस्थान के जिस जिले में सूर्य किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है वह जिला है A Banswara, B Jaisalmer, C Sri Ganganagar, D Dholpur. Option number three Sri Ganganagar बिल्कुल सही जवाब है। तो श्रीगंगानगर में अधिकतर सर्वाधिक तिरछापन देखा जाता है सूर्य के किरणों का। तो ये क्यों देखा जाता है? देखिए, अगर कर्क रेखा से कोई भी जिला गुजर रहा है वहां पर सीधी किरणें पड़ेंगी, वहीं कर्क रेखा से दूर होते हुए जिलों में क्या पड़ेगा, सूर्य का किरणों का तिरछापन पड़ेगा। तो दूर, सबसे दूर क्या है, श्रीगंगानगर है, और इसी कारण क्या पाया जाता है, उसमें सूर्य की किरणों का तिरछापन देखा जाता है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है आपका, छप्पन का मैदान राजस्थान के किस भाग में स्थित है? ए उत्तरी भाग में, बी पूर्वी भाग में, सी दक्षिणी भाग में, डी पश्चिमी भाग में। अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी दक्षिणी भाग में बिल्कुल सही जवाब है। तो दक्षिणी भाग में कौन से जिले पाए जाते हैं? तो वहां पाए जाते हैं प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा। और इन्हीं के बीच में, इन्हीं के बीच में क्या है, छप्पन गांवों का एक समूह है और एक मैदान है जिसके कारण इसे छप्पन का मैदान कहा जाता है और इसी के नाम से ही क्या है, प्रसिद्ध है छप्पन के मैदान, क्योंकि वहां पर छप्पन गांवों का एक समूह पाया जाता है। इसी के साथ में अपने क्वेश्चंस खत्म होते हैं आज के। मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, भाई बहनों के साथ में, सभी जगह इस वीडियो को जरूर से शेयर करें। मेक श्योर लाइक करो वीडियो को, शेयर करो, सब्सक्राइब करो the study cafe YouTube channel को। धन्यवाद।